क्लास ट्वेल्थ बेटा नेक्स्ट आज जो हमारा टॉपिक है that is linear magnification. Concave mirror और कन्वेक्स मिरर की बात कर रहे थे तो वहाँ पर उस केस में लीनियर मैग्निफिकेशन किसके बराबर होती है? So definition is the ratio of the size of image formed by spherical mirror to the size of object is called linear magnification. Image का साइज डिवाइड बाय ऑब्जेक्ट का साइज जो रेशियो बनेगी उस चीज को हम बोलते हैं linear magnification of the mirror. इसका फार्मूला डेराइव करेंगे तो मैग्निफिकेशन किसके बराबर है? Magnification is the size of image divide by size of object. दो तरह से इसको कर सकते हैं, कनकेव मिरर के लिए भी कर सकते हैं, कन्वेक्स मिरर के लिए भी कर सकते हैं। दोनों में फार्मूला भी सेम रहेगा और काफ़ी हद तक दोनों का जो प्रोसेस है करने का, डेराइव करने का जो मेथड है वो भी सेम ही है। अगर आपको याद हो कल जो हमने मिरर फार्मूला किया था तो वहाँ पर एक इक्वेशन आई थी, इक्वेशन नंबर 1.12 था उस आर्टिकल में, which is equal to A dash B dash over A B which equal to P A dash over P A. ये इक्वेशन हमने उसी आर्टिकल में से उठाई है और इस इक्वेशन में ही हमने यू वी आई और ओ की वैल्यूज पुट करनी है और हमारा जो है मैग्निफिकेशन निकल जाएगा। ए डैश बी डैश क्या चीज़ है? साइज ऑफ इमेज है। A B size of object है। इमेज का साइज हम माइनस में ले रहे हैं क्योंकि वो नीचे की तरफ थी इमेज, और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे वाली जो वैल्यूज होती हैं नीचे की तरफ उसको हम नेगेटिव में लेते हैं। पी ए माइनस यू के इक्वल है, P A dash minus V के बराबर है। वी और यू क्या चीज़ है ये हमने मिरर फार्मूले में ऑलरेडी कर लिया हुआ है। तो ये वैल्यूज़ ही हम इस इक्वेशन में पुट करेंगे। जब ये वैल्यूज़ पुट करते हैं तो आपके पास मैग्निफिकेशन जो कि इमेज ओवर ऑब्जेक्ट है वो बन जाती है minus V divide by U. तो बस ये फार्मूला आपने याद रखना है कि जो मैग्निफिकेशन है वो वी डिवाइड बाय यू के बराबर होती है। हम इसको दूसरी फॉर्म में मॉडिफाई भी कर सकते हैं, हमने ज़रूरी नहीं है कि वी और यू की फॉर्म में ही लिखना है। तो जो मिरर फार्मूला हमने किया था one over V plus one over U is equal to one over F, तो इसी फार्मूले में आप यहाँ पर अगर मल्टीप्लाई कर देते हो बोथ साइड विद यू, तो ये वाली टर्म वन बन जाएगी, यू ओवर वी बन जाएगा और साथ में यू ओवर एफ बन जाएगा। तो इसको हमने री अरेंज किया है, वन को एक साइड पे ले गए तो आपके पास यू ओवर वी हो जाएगा, यू ओवर वी को अपोजिट कर देंगे, रेसिप्रोकल लेते हैं तो और साथ में माइनस लगा देते हैं तो आपके पास आएगा माइनस वी ओवर यू किसके बराबर, F divide by F minus U. अभी ऊपर हमने किया मैग्निफिकेशन किसके बराबर है, माइनस वी ओवर यू, तो यहाँ पर minus V over U F over F minus U है, तो आपने वी को रिप्लेस कर दिए एफ और यू की फॉर्म में मैग्निफिकेशन का फार्मूला निकाल लिया। इसी तरह से आप फार्मूला जो है वो वी और एफ की फॉर्म में भी निकाल सकते हो, तो F minus V over F is again equal to magnification. तो आपने इसको कर लेना बेटा, मैग्निफिकेशन का जो डेफिनेशन है और ये रिलेशन याद रखना है। द मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ पर जो रिलेशन है वो यही है, magnification which is equal to minus V over U. Same चीज़ जो है वो कन्वेक्स मिरर के लिए भी की हुई है, कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसको आप कर सकते हो खुद भी। उसके बाद नेक्स्ट जो है formation of image by the concave mirror. Concave mirror की जो इमेजेस हैं अलग-अलग पोजीशन पर कहाँ पर बनती हैं, तो अगर ऑब्जेक्ट जो है वो इनफाइनाइट पे हो तो इनफाइनाइट से अगर लाइंस आएँगी तो इमेज जो है वो फोकस के ऊपर बनती हैं। तो सेकंड आपके पास जो है अगर ऑब्जेक्ट जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से दूर है तो ऐसी सिचुएशन पे जो आपके पास इमेज बनेगी वो फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बीच में बनेगी। ये ऑलरेडी आपने अपनी लोअर क्लासेस में भी किया हुआ है, तो सेम चीज़ रिपीट हो रही है, बस यहाँ पर मिरर फार्मूले में आप पोजीशंस भी साथ-साथ निकालते जा रहे हो। When U is at infinity इस केस के लिए तो आपके पास वी के कहाँ पर पहुँच जाएगा, एफ के ऊपर हो जाएगा। सिमिलरली आप यहाँ पर अगर ऑब्जेक्ट लाइज बियॉन्ड सी, सी से दूर है तो आपकी इमेज जो है वो सी और एफ के बीच में लाई करेगी। इसी तरह से आपके पास, अ, बाकी के केसेस भी दिए हुए हैं। अगर ऑब्जेक्ट जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर है, ऑब्जेक्ट जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में है, या देन फोकस के ऊपर है, तो ये सारे अलग-अलग केसेस जो हैं इसको आप कर सकते हो। तो कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है, इसको एक बार रीड कर लेना। देन इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास एप्लीकेशंस ऑफ स्फेरिकल मिरर। ये भी एक छोटा सा क्वेश्चन जो है कई बार आपका पेपर में आ जाता है, सो इसको रीड कर लेते हैं एक बार। तो फर्स्ट है एप्लीकेशन में the concave mirror is preferred to a plane mirror for shaving. तो शेविंग के केस में जो है कनकेव मिरर को प्रेफर किया जाता है। तो कनकेव मिरर क्या होता है, जब उसको फोकस से पहले पास रखा जाता है, ऑब्जेक्ट को अगर फोकस से पास रखा जाता है, तो यहाँ पर आप ऑब्जर्व करोगे इन्हीं केसेस में कि इस केस में आपके पास वर्चुअल इमेज बन रही है और साइज में बड़ी इमेज बन रही है। तो ऐसी सिचुएशन में अगर आप शेविंग में कनकेव मिरर यूज करते हो और रखना बिल्कुल क्लोज है उसको, यानी कि आपका जो फेस है वो फोकस और पोल के बीच में हो, तो ऐसी सिचुएशन में आपको अपने चेहरे की जो इमेज है वो बड़ी दिखाई देगी साइज में। देन उसके बाद नेक्स्ट है the concave mirror is used by dental surgeon as inspection mirror. तो उसी तरह सेम ऊपर वाला केस हो गया कि डेंटल जो डॉक्टर्स होते हैं वो, अ, कनकेव मिरर को यूज करते हैं दांत के अंदर, अ, जो मुंह के अंदर अगर दांत को अच्छ-, देखना हो तो आपको कनकेव मिरर के अंदर जो है वो दांत की जो इमेज है वो बड़ी दिखाई देगी।
नेक्स्ट नंबर थर्ड पे है जो concave mirror is used in ophthalmoscope. तो यहाँ पर क्या होता है कि जो आईज के डॉक्टर्स होते हैं, आई सर्जन होते हैं, वो कंकेव मिरर को यूज करते हैं लाइट को जो है वो रेटिना की तरफ रिफ्लेक्ट करने के लिए। उसके बाद नंबर फोर पे है the concave mirror is used as a reflector in cinema projectors वगैरह में इसका यूज किया जाता है। Concave mirror, concave parabolic mirror is use in the search light, जो टॉर्च की लाइट होती है जिस तरह से एक सामने की तरफ फोकस होती हैं, तो वहां पर भी कंकेव मिरर का यूज होता है। Then number six, the concave mirror is used in the construct, construct reflecting type astronomical telescope, telescope में भी इसका यूज किया जाता है। Then उसके बाद नंबर सेवन पर है the convex mirror is used as a driver's mirror in the scooter. तो जो गाड़ियों में, स्कूटर्स वगैरह में पीछे देखने के लिए एक मिरर लगा होता है, तो वहां पर कन्वेक्स मिरर का यूज किया जाता है। तो ये कुछ यूजेस हैं स्फेरिकल मिरर्स के जो आ, हम यूज करते हैं, तो ये इसको आपने बेटा पढ़ लेना है। तो इसके साथ ये रिफ्लेक्शन वाला जो चैप्टर है वो आपका कंप्लीट हो गया। Then अपनी नेक्स्ट क्लास में हम रिफ्रैक्शन स्टडी करेंगे।